बड़े बुजुर्ग, छोटे भाई और मेरी उम्र के नौजवानों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। BHARPUR PAISA PAR KHELE KAISA में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि भारतीय बाज़ार 19 नवंबर 2020 को, यानी कि आज एक्सपायरी है और कैसे ट्रीट कर सकते हैं। उसके पहले हम देखते हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं डाउ फ्यूचर्स, जो कल के डाउ फ्यूचर्स है, जो अभी अभी करंट के डाउ फ्यूचर्स है, उनमें हल्की सी गिरावट है और कल डाउ भी शायद गिरा था। देखते हैं अभी चार्ट में। ओके, तो हम यहाँ पर देखेंगे, देखिए यहाँ पर डाउ में काफ़ी गिरावट रही 18 तारीख को और ये तकरीबन साढ़े तीन सौ पॉइंट गिरकर नीचे ही बंद हुआ। तकरीबन सवा एक परसेंट की गिरावट डाउ में दर्ज हुई। एफ टी एस सी को पढ़ने की कोशिश करते हैं और ये लंदन का इंडेक्स है और तकरीबन एक चौथाई परसेंट से भी ऊपर यहाँ पर बढ़त थी और अभी अस्थिरता आ रही है, कोई मार्केट ऊपर जा रहा है तो कोई नीचे जा रहा है। ये पिछले आठ दिनों में ये सिलसिला स्टार्ट हुआ है क्योंकि एक सेशन था जब सारी की सारी मार्केट्स, पूरी दुनिया की मार्केट्स एक साथ ऊपर जा रही थी। अभी किसी का पेट भर गया है, किसी का बाकी है, है ना, कोई ओवरफ्लो हो रहा है, तो इस तरह से वो ये उतार चढ़ाव हो रहा है, कोई गिर रहा है, कोई फिर भी चढ़ रहा है। देखिए यूरोप में, अमेरिका में देखिए डाउ और वो सारा गिर रहे थे और अभी देखिए यहाँ पर उसी दिन और ये तकरीबन पॉइंट थर्टी वन परसेंट की बढ़त के साथ कारोबार कर रहे थे। इन सब के बाद हम देखेंगे अभी एशियन मार्केट्स में क्या हो रहा है। तो सबसे पहले हम आते हैं शंघाई स्टॉक एक्सचेंज, शंघाई यानी कि चीन के बाज़ार। ओके, तो यहाँ पर मामूली सी गिरावट के साथ कारोबार चल रहा है और अभी आप यहाँ पर इस तरह से देख सकते हैं कि माइनस बारह पॉइंट सिक्सटी थ्री की गिरावट के साथ यहाँ पर शंघाई अभी कारोबार कर रहा है। उधर ताइवान के भी हाल अच्छे नहीं हैं और ताइवान अगर देखेंगे तो ये भी मामूली सी गिरावट कल भी देखा था हमने, जब स्टार्टिंग में जब हम देख रहे थे इंडियन मार-, एशियन मार्केट्स को, तो हल्की सी गिरावट के साथ भी कारोबार कर रहे थे और आज भी वही कंडीशन है। देखते हैं आगे क्या हो रहा है। ताइवान के बाद हम आते हैं हैंगसेंग, हांगकांग के जो बाज़ार हैं, और देखिए यहाँ पर हैंगसेंग भी तकरीबन एक परसेंट सबसे ज़्यादा एशिया में, वाओ, 200 पॉइंट की गिरावट के साथ हैंगसेंग में कारोबार हो रहा है। और अब आते हैं हम कोरिया के मार्केट्स में और कोरियन मार्केट्स भी चार पॉइंट्स की मामूली गिरावट के साथ अभी ट्रेड कर रहे हैं। मामूली सी गिरावट यहाँ पर भी दर्ज की जा रही है। इसके बाद हम देखते हैं जापान के बाज़ार। जापान के बाज़ार और चीन के बाज़ार खास करके इनके ऊपर नज़र रख सकते हैं हम। और यहाँ पर देखिए जापान के बाज़ार में तकरीबन सौ पॉइंट नाइन्टी एट पॉइंट की गिरावट के साथ यहाँ पर कारोबार आज हो रहा है। और उसके बाद डाउ फ्यूचर्स भी कल दिन भर दबाव में रहते और डाउ फ्यूचर्स आज भी टाल मटोल कर रहा है, ऊपर जाए या नीचे जाए। ओके, तो ये कुल मिला के ना विक्स भी बहुत बढ़ गया है, इंडिया विक्स। तो यह है। तो अभी हम देखते हैं एशिया का जो स्टार्ट है हमारा वो एस जी एक्स निफ्टी से है।
एक बार फटाफट नज़र मारते हैं कि कल हुआ क्या था। तो देखिए गोल्ड में काफ़ी गिरावट रही, साढ़े चार सौ पॉइंट के आसपास, सिल्वर साढ़े सात सौ पॉइंट के आसपास गिरा और क्रूड ऑयल में कल खरीदारी है रही। और वहीं हम देखेंगे यूरोपियन मार्केट में, अमेरिकन मार्केट में तो नैस्डैक में सौ पॉइंट की गिरावट दर्ज हुई और F T S C London में देखिए थोड़ी सी खरीदारी आई थी, जबकि हम थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे। बाकी डैक्स वगैरह जो ये जो बाकी और इंडेक्स है इनमें हो रहा है। और एस जी एक्स निफ्टी देखा जाए यहाँ पर 19 नवंबर है आज की तारीख में, तो एस जी एक्स निफ्टी 110 पॉइंट नीचे यहाँ पर अभी शो हो रहा है। बाकी जापान नीचे, उसके बाद में ये स्ट्रेट टाइम्स वगैरह ये सब नीचे, एशिया नीचे, हर मार्केट नीचे। तो क्या करेंगे आज? हैंग सेंग नीचे, ताइवान नीचे, सारा के सारा एशिया, टोटल एशिया नीचे। तो हम भी ऊपर जाने का चांस रखते हैं क्या, देखते हैं। और सबसे बड़ी बात तो यह है दोस्त कि अभी तक एफ I S की तरफ से देखिए अभी तक लंबी खरीदारी चल रही है और नीचे से आ रही है, ये अभी यहीं से नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर नज़र मारिए तो देखिए दो तारीख से लेकर अठारह तारीख तक लगातार खरीदारी और इनकी लगातार बिकवाली डी I I S की। तो ये बैलेंसिंग हो रहा है, इसके ऊपर आप अंदाज़ा लगा लीजिए, ऑब्जर्व कर लिया कीजिए वीडियोस को और इन इन फैक्ट्स को भी कि ये देखिए यहाँ पर ख़रीदारी आई है, इतनी ख़रीदारी हुई है, यहाँ पर इतनी ख़रीदारी हुई है और इतना उन्होंने सेल किया है और अभी भी उनके पास होल्ड पोजीशन है। ये पोजीशन अभी होल्ड है हरे रंग में। और उनके बाद डी I S ने इतनी ख़रीदारी की देखिए, और उससे ज़्यादा ये लोग बेचते हैं। जितना ख़रीदते हैं ना, यहाँ पर देखेंगे जितना ख़रीदते हैं उससे ज़्यादा बेचते हैं। तो इन्होंने पहले ख़रीद के रखा होगा, नहीं तो बेचेंगे कहाँ से, या तो फिर शॉर्ट हो रहा होगा मार्केट है ना, तो ये भी हो सकता है ना। तो शॉर्ट कहाँ से हो रहा है, रोज़ तो ऊपर ही जा रही है मार्केट, तो शॉर्ट होने में तो वो, वो गंजे हो जाएंगे सारे डी I Is. चलो एनीवेज, तो अभी हम चार्ट पे चलते हैं। तो जैसे कल हम पढ़ाई कर रहे थे ना, तो अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको कल भी बताया था कि यहाँ पर ये टक्कर मार सकता है उनतीस हज़ार सात सौ के आसपास। देखिए मैंने रेजिस्टेंस बना रखा था, यानी कि कितना गजब मैं ट्रेंड लाइन बनाता हूँ ये आप यहाँ पर अभी अंदाज़ा लगा सकते हो। तो यहाँ पर ठीक यहीं इसी के नीचे से या टच करके या हल्का सा ऊपर जाके भी आ सकता था, या टच करके भी आ सकता था, लेकिन इसने रिस्पेक्ट किया इस लाइन का, फेस किया इस लाइन को। तीस हज़ार मैंने आपको कल भी बोला था कि अगर मार्केट ऊपर गई, अगर दो पॉजिटिव है न्यूज़, दो नेगेटिव है, दोनों में से जो भी न्यूज़ जीतेगी तो मार्केट उस दिशा में जाएगी। तो शायद मोरेटोरियम की न्यूज़ पॉजिटिव रही होगी और उसके बाद मार्केट शार्प बाउंस मार दिया। और मैंने आपको, अगर आपको देखना है, यकीन करना है कि मैं क्या मैं सही वीडियोस बनाता हूँ या नहीं, तो आप कल का वीडियोस देख लीजिए, वीडियो नंबर नाइन है।
तो वहाँ पर मैंने बताया था कि तीस हज़ार तक कोई भी नहीं रोक सकता फिर। तो देखिए ये उनतीस हज़ार सात सौ यानी कि दो सौ तीन सौ पॉइंट क्या है, है ना। तो वही बात हुई है। और अभी ये रेजिस्टेंस है, ठीक है, मार्केट, वर्ल्ड मार्केट, पूरी मार्केट गिर चुकी है और अभी ये रेजिस्टेंस है। जब आप 10 किलोमीटर दौड़ के आते हो ना, और उसके बाद अगर आपको किसी को पंच मारना हो तो आप पंच नहीं मार पाओगे, जबकि आपके अंदर बहुत ताकत है पंच मारने की, लेकिन जब, जब आप दौड़ के आओगे तो आप पंच नहीं मार पाओगे। ओके, ये चीज़ ध्यान रखना। तो बाज़ार में बहुत ताकत है इस, इस तरह की कहीं रेजिस्टेंस को तोड़ के आगे निकलने की, लेकिन बाज़ार देखिए ना कहाँ से आया है, इस सपोर्ट से बाज़ार ऊपर गया है, ठीक है। तो कितना लंबा डिस्टेंस बाज़ार ने तय किया है इन दो रेजिस्टेंस सपोर्ट के बीच में। तो इतना दूर से बाज़ार तकरीबन उनतीस और एक हज़ार पॉइंट का अंतर है ये। तो इतना लंबा दौड़ के आया है बाज़ार और पूरे वर्ल्ड की मार्केट गिरी है, तो इस रेजिस्टेंस की कोई वैल्यू ज़रूर आज होगी। ओके, तो इसको फेस करेगा। अगर इसको तोड़ के ऊपर जाता है तो फिर तो भाई बाज़ार है, वो तो कुछ भी कर सकता है, लेकिन अगर ये दबाव में है तो इस लाइन को ज़रूर फेस करेगा। तो इस लाइन के ऊपर आप खरीदी और बिकवाली के ट्रेड को दोनों को आप एक्वायर कर सकते हो। तो यही बताना था शॉर्ट में इस वीडियो में, क्योंकि आपने पूरे वर्ल्ड की मार्केट के हाल तो देखे ही हैं। अब गिरेगा तो भाई इसका कोई वो नहीं है कि कितना गिरेगा, वो तो बाज़ार ही बताएगा। जब मैंने आपको कल ही बताया था कि जब इन इंडिया का मार्केट गिरता है ना, तो वाकई में बिल्कुल डिस्कवरी जैसा लगता है। जब डिस्कवरी में आप देखते हो ना कोई स्लाइड वगैरह कुछ है ना, तो वैसा ही लगता है, बहुत मज़ा आता है, दुख होता है, लेकिन गिरता बहुत ख़तरनाक है। जो बियर साइड के लोग होते हैं ना, उनके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ होती है, क्योंकि बहुत स्पीड से गिरती है इंडिया की मार्केट जब गिरने लगती है तो। तो ये है। तो इसी तरह के वीडियोस आपको देखना है, आपको अपने भविष्य में पैसे की, हो सकता है हमारे वीडियोस देखने के बाद आपके पैसे की बचत भी हो। तो आपको ऐसा करने के लिए सबसे पहले सब्सक्राइब करना होगा हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी दबाना होगा, क्योंकि आपको डेली जो वर्ल्ड के बाज़ार है उनके अपडेट्स मिलते रहे और आप अपने आप को हल्का सा सेफ महसूस कर सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, टेक केयर।